हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स यहाँ हम सेकंड क्लास का हिंदी सब्जेक्ट कर रहे हैं, जिसमें आज हमारा चौदहवां पाठ है। चौदहवां पाठ क्या है? चाचा नेहरू, जिसमें हमारे पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू के बारे में बताया गया है। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो स्वतंत्र भारत के प्रथम यानी पहले प्रधानमंत्री थे। स्वतंत्र भारत मतलब 15 अगस्त उन्नीस को जब देश आज़ाद हुआ था, इससे पहले देश अंग्रेज़ों के अधीन था ना तो 15 अगस्त उन्नीस को जब देश आज़ाद हुआ था तो आज़ादी के बाद जब हमारे पहले प्रधानमंत्री बने थे, वे थे पंडित जवाहरलाल नेहरू। और वे केवल प्रधानमंत्री ही नहीं, बल्कि उन्होंने देश की आज़ादी में भी अपना बहुत योगदान दिया था। वे एक अहम स्वतंत्रता सेनानी स्वतंत्रता सेनानी मतलब देश को आज़ाद करवाने वाले सेनानी रहे हैं। उनके पिता का नाम था मोतीलाल नेहरू और माता का नाम था श्रीमती स्वरूप रानी। उनके पिता एक प्रसिद्ध वकील थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू का जन्म कब हुआ? 14 नवंबर अठारह को उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद शहर में उनका जन्म हुआ। पंडित जवाहरलाल नेहरू के जन्म दिवस को पूरे देश में बाल दिवस के रूप में मनाया जाता है। 14 नवंबर को हम बाल दिवस मनाते हैं ना, स्कूलों में कार्यक्रम होते हैं। तो बच्चे पंडित जवाहरलाल नेहरू को बहुत प्यार करते थे और प्यार से बच्चे उन्हें चाचा नेहरू कहते थे। पंडित जवाहरलाल नेहरू जो उन्होंने बड़े बड़े कॉलेजों में ऊँचे जो कॉलेजों में शिक्षा प्राप्त की और बाद में वे लंदन में भी शिक्षा प्राप्त करने के लिए गए। 1912 में जब वे लंदन से शिक्षा प्राप्त करके भारत लौटे, पढ़कर जब वे वहाँ से लंदन से भारत में लौटे तो उस समय देश में आज़ादी की लड़ाई छिड़ी थी। पूरे देश आज़ाद होने के लिए आंदोलन कर रहा था। तो पंडित नेहरू कहाँ पीछे रहने वाले थे? वे भी आज़ादी के लिए तन मन धन से जुट गए। ये संग्राम के दौरान जैसे कई बार जेल भी गए। आज़ादी के लिए उन्होंने कई बार जेल जाना पड़ा, परंतु उन्होंने हार नहीं मानी। वे लगातार संघर्ष करते रहे, निरंतर मतलब लगातार देश की आज़ादी के लिए लगातार संघर्ष करते रहे। चाचा नेहरू बहुत ही ईमानदार और कर्मठ थे। कर्मठ मतलब मेहनती, काम करने वाले, बहुत काम करने वाले। उनका कहना था कि यदि हम लगन से कोई कार्य करें, यदि हम रुचि से, लगन से कोई कार्य करते हैं तो ऐसा कोई कार्य नहीं है जो हमसे न बने। तो यदि हम मेहनत से, लगन से कार्य करेंगे, तभी हमारा राष्ट्र उन्नति के शिखर पर पहुंचेगा। उन्नति मतलब विकास, हमारे देश का विकास होगा।
चाचा नेहरू आराम को हराम समझते थे। वे क्या कहते थे, हमें कभी भी आराम करना के बारे में नहीं सोचना चाहिए कि आराम आलसी जो लोग होते हैं वे आराम के बारे में सोचते हैं, जो मेहनत करते हैं वही सफल होते हैं, तो इसलिए वे आराम को हराम समझते थे। चाचा नेहरू थे, हराम मतलब बुरा बुरा मानते थे, आराम को आलस मानते थे, बुरा मानते थे। नेहरू जी के शासनकाल में जनता बहुत सुखी थी। प्रधानमंत्री जब वे थे तो जनता की सुविधाओं के लिए काम किया, जनता उनके शासनकाल में सुखी थी और प्रधानमंत्री ने भी निरंतर जनता के विकास के लिए, देश के विकास के लिए निरंतर कार्य किए। तो ऐसे थे हमारे पहले प्रधानमंत्री चाचा नेहरू।